नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Bihar Anm 10709 भर्ती लेटेस्ट अपडेट में। दोस्तों कैसे आप सभी, उम्मीद है आप अच्छे और स्वस्थ होंगे और Bihar Anm 10709 भर्ती की काउंसलिंग प्रक्रिया का इंतजार कर रहे होंगे कि कितनी जल्दी Bihar Anm 10709 भर्ती की काउंसलिंग प्रक्रिया शुरू की जाए। हम लगातार आपको Bihar Anm 10709 भर्ती संबंधित महत्वपूर्ण अपडेट आपको दे रहे हैं। दोस्तों आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि Bihar Anm 10709 भर्ती की काउंसलिंग प्रक्रिया कब तक शुरू की जाएगी और काउंसलिंग में के बाद कितने दिनों में ज्वाइनिंग होगी, काउंसलिंग में कौन-कौन से अनिवार्य डॉक्यूमेंट लगेंगे और ज्वाइनिंग प्रक्रिया कब तक पूरी कर ली जाएगी। तो दोस्तों अभी हमारे चैनल Sarkari RNA को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कीजिए और वीडियो को पूरा देखिए, तभी आपको संपूर्ण जानकारी मिल पाएगी। दोस्तों जैसा आप सभी अभ्यर्थियों को मालूम होगा कि Bihar Anm 10709 भर्ती की काउंसलिंग प्रक्रिया को शुरू कराने के लिए सीएम नीतीश कुमार ने सभी अधिकारियों को साफ-साफ निर्देश दे दिया था कि Bihar Anm 10709 भर्ती को जल्द से जल्द पूरा किया जाए और सभी अधिकारी इसकी समीक्षा करें। मतलब साफ है दोस्तों कि Bihar Anm 10709 भर्ती का जो डाटा है वो एकदम तैयार हो चुका है। अब डाटा 8 से 10 दिन के भीतर आयोग के पास पहुंचेगा। आयोग सभी डाटा का सत्यापित करेगा, उसके बाद काउंसलिंग की घोषणा आधिकारिक वेबसाइट पर की जाएगी। मतलब दोस्तों Bihar Anm 10709 भर्ती की जो काउंसलिंग की आधिकारिक घोषणा वो की जाएगी वो लगभग मई के लास्ट सप्ताह में जारी की जा सकती है। मई के लास्ट सप्ताह में Bihar Anm 10709 भर्ती की आधिकारिक घोषणा जारी की जाएगी। उसके बाद जून के प्रथम सप्ताह में Bihar Anm 10709 भर्ती की प्रक्रिया की मेरिट तैयार की जाएगी और मेरिट तैयार होने के बाद लगभग 15 से 20 जून तक Bihar Anm 10709 भर्ती की काउंसलिंग प्रक्रिया को शुरू किया जाएगा। Bihar Anm 10709 भर्ती की काउंसलिंग प्रक्रिया शुरू होने के बाद सभी अभ्यर्थियों को एक नोटिस के माध्यम से सूचित किया जाएगा और इस नोटिस का जो प्रकाशन होगा वो आयोग के माध्यम से होगा। आयोग अपने वेब-, वेबसाइट के माध्यम से सभी एक नोटिफिकेशन जारी करके सभी अभ्यर्थियों को सूचित करेगा और उसके बाद Bihar Anm 10709 भर्ती की काउंसलिंग प्रक्रिया को शुरू किया जाएगा। मतलब दोस्तों आपके सभी शैक्षिक योग्यता के अंकों को जोड़कर सबसे पहले एक मेरिट तैयार की जाएगी। उसी मेरिट के आधार पर एक कटाव निर्धारित किया जाएगा और उसी कटाव के निर्धार आधार पर आपकी काउंसलिंग प्रक्रिया को पूरा किया जाएगा। मतलब दोस्तों Bihar Anm 10709 भर्ती की जो काउंसलिंग प्रक्रिया का प्रथम चरण शुरू किया जाएगा वो 20 जून के बाद शुरू किया जाएगा। 20 जून के बाद Bihar Anm 10709 भर्ती की काउंसलिंग प्रक्रिया का प्रथम चरण शुरू किया जाएगा। उसके बाद बी-, लगभग 20 से 25 जून के बाद Bihar Anm 10709 भर्ती की काउंसलिंग प्रक्रिया का सेकेंड चरण शुरू किया जाएगा।
प्रथम चरण में उत्तीर्ण अभ्यर्थी को Bihar Anm 10709 भर्ती की जो ज्वाइनिंग प्रक्रिया में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा वो 15 जुलाई में बुलाया जाएगा। 15 जुलाई के बाद सभी अभ्यर्थियों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रक्रिया के लिए बुलाया जाएगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रक्रिया शिफ्ट वाइज की जाएगी, जिसमें सभी अभ्यर्थियों को अपने अपने डॉक्यूमेंट लेकर उपस्थित होना होगा, जिसमें आपके सभी शैक्षिक योग्यता का प्रमाण पत्र, आधार कार्ड, पैन कार्ड, जाति प्रमाण पत्र एवं सर्टिफिकेट, इन सभी प्रमाण पत्रों को लेकर आपको आयोग के समकक्ष उपस्थित होना होगा। अगर आपका किसी भी प्रकार का डॉक्यूमेंट में कोई किसी गड़बड़ी पाई जाती है तब आपका उसी समय Bihar Anm 10709 भर्ती में ज्वाइनिंग प्रक्रिया को रोक दिया जाएगा। इसलिए दोस्तों आप सभी अपने अपने डॉक्यूमेंट को क्लियर रखें। जैसे ही Bihar Anm 10709 भर्ती की काउंसलिंग प्रक्रिया की घोषणा की जाएगी, उसके बाद ज्वाइनिंग प्रक्रिया के लिए बुलाया जाएगा, तब आपको अपने डॉक्यूमेंट लेकर उपस्थित होना होगा। तो ये थी जानकारी Bihar Anm 10709 भर्ती की ऑफिशियल अपडेट के बारे में, जिसके माध्यम से आप ये जान सकते हैं कि Bihar Anm 10709 भर्ती की काउंसलिंग प्रक्रिया कब तक शुरू होगी।